आज की हेडलाइन नौर्ट कोरियन लाजरस ग्रूप्स ने बिटकोईन ओबर 40 मिलियन दॉलर्स जमा किये डेटा बताता है क्रिप्ट एक्स्टेंज अब इतने विड्रॉल्स रोकने के रीजन्स क्लारिफाई किया साथ कोरिया का सबसे बड़ा एक्स्टेंज अब जे एले मार्ट ट्रेडिंग पेर्स को लिस्ट करेगा फोरेंग ट्रावलर्स अब चाइना के डिजिटल यूवान आप को यूज कर सकते हैं एफबियाई वॉन्टेट को फांटर अफ्रिप्रेक स्टेंज विक्स राश्या में सेंटेंस हुआ वायतले कॉइनबेस ट्रांसफर्स आज 400 ETH कॉइनबेस को मूफ किया गया एक्सितिरियम एड्वाइजर ने ETH गेट न्यूज के बीच XRP कॉमेडिय को अप्लॉट किया अब इट फ्लॉड लैंड इपॉजट इंसिदेंट कर्षिकार बना काडानो जेनिसिस ब्लॉड क्रेशन का सिख्ट इंवर्सरी सेलिबेट करता GPX स्कांडल के मास्टर माइंड अभी भाग रहे हैं जबकि 11 सस्पेक्स कस्टिडी मिलिये गए रिकोर्ट आइस रिवर कास्पा ASIC माइनस के फॉस्ट ओर्डर्स डेलिवर हो रहे हैं USDT Exchange and Flow Volume 70MA वन मंथ लो पर ड्रॉप हुआ डेटा के अकॉर्डिंग जो Dune Analytics से 21 को 21 शेर्स के पेरिंट कंपनी से लिया गया है लाजर्स ग्रुप से जोडी बॉलेट करें के लगभग 47 मिलियन डॉलर्स के डिजिटल एसेट्स रखते हैं जिसमें 42.5 मिलियन डॉलर्स बिटकोईं, 1.9 मिलियन डॉलर एथर, 1.1 मिलियन डॉलर्स बाइन्स कोईं और एडिशनल 6,40,000 डॉलर्स टेबल कोईं जादतर BUSD में इंक्लिविदे हैं रिप्रेट एक्स्टेंज अब बिट ने अपने प्लाटफॉर्म पर टेंपररी फ्रीज और विड्रॉल्स के पीछे का रीजन क्लारिफाई किया है अब बिट ने यह भी अश्योर किया है कि इन्होंने थोरो रिवियू किया है और सब वो अपने सर्विसेज रिज्यूम करने के लिए रिए हैं अगली तीन घंटों में GLMR डेपॉसित यूजर्स के लिए उपन होंगे एक important note के साथ ही deposit सिर्फ moonbeams network से ही support किया जाएंगे other networks जैसे कि balance smart chain को accommodate नहीं किया जाएगा GLMR पेर के लिए transaction support September 25, 2023 को 8 UTC पर शुरू होने बाला है चाइना आने वाले visitors अब Central Bank के official CBDC mobile app के through overseas card से digital yuan tokens खरीट सकते हैं चाइना business news के according by YICI bank ने अपना app अपडेट किया है जिससे चाइना आने वाले visitors digital yuan app को app marketplaces से डाउनलोड कर सकते हैं Alexey Biliochenko Vex का co-founders जो infamous Russian crypto exchange BTC E का successor है सिर्फ कुछ साल prison में बिताएगा Russian जो US में money laundering के charges में हैं उसने अपने homeland में Vex का collapse case में sentence लिया है जिससे उसके customers को heavy losses हुआ आज एक noot-pati transaction में vitalik addresses ने 400 ETS ट्रांसफर किया जो approximately 0.63 million dollars के बराबर है Coinbase को यह transaction पिछली महीने के same wallet addresses के किये गए high profile transfers में से एक है Former advisor at Ethereum Foundation Stephen Narayoff ने XRP holder community को cryptocurrency के साथ stick करने के लिए praise किया उसने रिपल lawsuit के obvious reference में comment किया जिसमें U.S. judge Annalisa Tores ने recent summary judgment में एक landmark ruling दी judgment में XRP token sale को retail buyers के लिए securities के रूप में deeming नहीं किया गया था जो रिपल के लिए एक partials win थी South Korea का top crypto exchange Abbitt एक fraudland deposit incident का शिकार बना जसे इसकी operations में चावस आया September 24 को Abbitt ने Aptos tokens का depositing और withdrawal को reporting दी halt किया जब उन्होंने discover कि उनमें से कुछ fake थे घर्ष्ट को चाल के लिए किवार के लिए को भी थे आप हो बाता के लिए रिए